Hi everyone, welcome back to this channel the investrology. आज मैं वीडियो नहीं दिखा पाऊँगा because I am not well. ये जो वेदर चेंज हो रहा है उसकी वजह से अभी तो मैं ठीक नहीं हूँ ज़्यादा। सो आई थॉट कि मैं वीडियो तो बना ही लेता हूँ, थोड़ी जल्दी कंप्लीट कर लेंगे इसको, ठीक है। तो एक बार स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। uh, सबसे पहले निफ्टी की बात करते हैं। सो, आज निफ्टी मंडे था, ऑब्वियसली हमें पता था कि एक गैप डाउन ओपनिंग आने वाली है बिकॉज यूएस की मार्केट पे एक हेवी गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली थी, ठीक है। uh, अब यहाँ पे यूएस की मार्केट को अगर हम ज़रा चेक करेंगे, मैं एक बार यूएस थर्टी ओपन कर देता हूँ आप लोगों के लिए। सो यहाँ पर आप देखोगे जब गैप डाउन ओपनिंग हमें आई तो एक बहुत बड़ा फॉल आया था यूएस के अंदर, ठीक है। सो ऑब्वियसली बड़ा फॉल के बाद भी मार्केट सस्टेन नहीं कर पाई, मार्केट रिकवर नहीं कर पाई। बट अगर हम लोग सिंपली अपनी मार्केट को फॉलो करेंगे सो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि हमारी मार्केट ने फॉल डेफिनेटली करा, 17,050 तक गया एंड आफ्टर दैट एक अच्छी रिकवरी आई है, ठीक है। ऑलमोस्ट अगर मार्केट थोड़ा और टाइम खुली रहती तो there is a higher probability कि जो कल की क्लोजिंग थी, जो फ्राइडे की क्लोजिंग थी, उसके आसपास जाके अपनी क्लोजिंग दे सकती थी। तो वो चीज़ भी हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। सो मार्केट इज़ गुड। हम देख रहे हैं कि हमारी मार्केट अलग यूएस की मार्केट्स के साथ कोरिलेट तो कर रही है, बट हमारी मार्केट एक्चुअल में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है बिकॉज वो रिकवरी भी फास्ट कर रही है। दैट मीन्स कि हर लोअर लेवल्स के अंदर बायर्स एक्टिव हैं। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं एक बार and on a fifteen minutes time frame आप चेक कर सकते हो कि इस लेवल पे एक हैवी गैप डाउन आया, यहाँ पर इसने एक रिकवरी करी, एग्जैक्टली गैप फिलिंग हुई एंड आफ्टर दैट अगेन एक फॉल एंड अगेन एक अप मूव है। सो, आप अगर यहाँ पर क्लियर सिस्टमैटिक वे पे समझोगे तो मार्केट एक क्लियर अप ट्रेंड के अंदर है, ठीक है। एंड ऑब्वियसली कुछ सर्टेन लेवल्स हैं, फॉर एग्जांपल एक ये सर्टेन लेवल है जिसका ब्रेक करा एंड ब्रेकआउट के बाद आफ्टर दैट इसी पे सपोर्ट लेके ये ऊपर गया। सो कुछ सर्टेन लेवल्स नीचे की तरफ ब्रेक हो रहे हैं but buyers are superly active, जिसकी वजह से वो पुश कर रहे हैं ऑन अ हायर साइड पे, ठीक है। सो फ्रॉम माई साइड अगर मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, नॉट दैट ये ट्रेंड लाइन कुछ काम आने वाली है, but just to show you because यहाँ पर आप चेक कर सकते हो तो एग्जैक्टली 17,250 पे क्लोजिंग है and there is a higher chance अगर ये अपने प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर आज निकलती है दैट इज 17,280 के ऊपर, तो डेफिनेटली वो अपने प्रीवियस स्विंग हाइस को भी टेस्ट कर सकती है, जो कि ये लेवल है, जो कि हम इजीली मान सकते हैं। बट अगर ये वाला लेवल जहाँ पे पॉज लेके बाउंस करा है, ठीक है, after a very good recovery जहाँ से पॉज लिया है, एंड अगर ये पॉज हम देखें ना तो ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से 50 टू 61% बैठ रही है। मैं फिबोनाची यूज़ करता हूँ, देखिए एग्जैक्टली 61% बैठ रही है। सो अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो फर्स्ट टारगेट तो definitely our should be this target and after that हम चेक करेंगे, बिकॉज मैं दोनों डायरेक्शन क्यों दे रहा हूँ आपको।
आज मंडे को एक गैप डाउन भी हुई और एक रिकवरी भी हुई है। So both ways market work कर रही है और एक साइडवेज ट्रेंड के अंदर है। So tomorrow we have to first see कि ये वाला लेवल ब्रेक करता है या फिर ये वाला लेवल ब्रेक करता है। इस रेंज के ऊपर या नीचे जहां पर भी मोमेंटम आएगी वहां पे हम अपने ट्रेड्स को बना सकते हैं और ट्रेड्स ले सकते हैं, ठीक है। सो रिमेंबर that. एक बार ओपन इंटरेस्ट डाटा चेक करें, क्लोजिंग है 17,250 की। सो कहाँ पर ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। सो एक बार 17,200 को चेक करते हैं, ठीक है। तो 17,200 के अंदर चेंज इन कॉल का ओपन इंटरेस्ट था ऑलमोस्ट 3 मिलियन के आसपास एंड पुट का है 1.3 मिलियन। बट ओवरऑल अगर हम चेक करें तो पुट का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है 4.8 million as compare to call का, तो मतलब दैट इज 17,200 एक सपोर्ट है, ठीक है। अ, इसके अलावा आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, ये वाला आप लेवल चेक कर रहे हो ना कि कॉल राइटर्स एक्टिव ज़्यादा हुए हैं, मतलब वो शुरुआत पे थे नहीं एक्टिव, अब ज़्यादा हुए हैं। सो कॉशियस तो है, अगर ये लेवल ब्रेक होता है, कौन सा लेवल, ये पर्टिकुलर लेवल ब्रेक होता है, तो जो 17,200 के जो पुट राइटर्स हैं, जो यहाँ पर आपको थोड़े बहुत भी दिख रहे हैं 1.3 मिलियन के आसपास, वो भी अनवाइंड कर लेंगे एंड पोजीशंस और ज़्यादा ऐड ऑन होंगी। एक बार आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अगर आप चेक करोगे 17,300 पे, तो 17,300 पे ऑलमोस्ट 8.4 लाख क्वांटिटीज कॉल की ऐड हुई है और 1.4 मिलियन कॉल राइटर्स अनवाइंड हुए हैं, ठीक है। सो दैट मीन्स कि put, sorry, put writers unwind हुए, which is not a good sign, which is not a good sign, ठीक है। सो यहाँ पर अगर हम इसके ऊपर बाय करते हैं, लेट्स से कि इसके ऊपर गए और हम बाय करते हैं, so there is a higher probability कि exactly at this particular level 17,333,40 के आसपास एक और सेलिंग आ सकती है। वाई? बिकॉज सबसे पहली बात, अगर आप यहाँ पर चेक करोगे तो कॉल राइटर्स ज़्यादा है, ठीक है, एज कंपेयर्ड, और पुट राइटर्स बहुत कम है, मतलब ऑलमोस्ट 2 टाइम्स का डिफरेंस है। एंड पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन अनवाइंड हेविली क्वांटिटीज पे करी हुई है। सो दैट मीन्स अगर उस लेवल पे जाता है और हम मंडे को जब कल मार्केट ओपन होती है, हम देखते हैं कि जैसे जैसे प्राइस इसके आसपास पहुंच रहा है, इसके आसपास पहुंच रहा है और पुट राइटर्स डिक्लाइन हो रहे हैं और कॉल राइटर्स की पोजीशन ऐड हो रही है, ठीक है, तो क्लियर साइन होगा कि इस छोटी सी रेंज के अंदर हम अपनी एक शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। पॉइंट समझ रहे हो? अभी हमने डिसाइड करा इसके ऊपर बाय करेंगे, इसके नीचे शॉर्ट करेंगे। अब ओपन इंटरेस्ट डाटा के बेसिस पे भी तो पता लगाएंगे कि एक्चुअल में क्या बन सकता है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइए। ओपन इंटरेस्ट का डाटा ये कह रहा है अगर आप इसके ऊपर बाय करते हो तो यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस लेके नीचे जा सकती है या इन बिटवीन कहीं पर भी। तो ट्राई करना, अगर मार्केट पे ट्रेड लेना है निफ्टी पे, तो यहाँ तो इसके नीचे शॉर्ट का ट्रेड ले लेना, या तो आप इस तरीके से कर लेना कि ये ट्रेंड लाइन बना दो, इसके नीचे शॉर्ट का ट्रेड ले लो, क्योंकि शॉर्ट के ट्रेड में शायद पैसा मिल सकता है। इसके अलावा वो क्या कह रहा है कि अगर ये ऊपर जाता है और यहाँ पे कहीं बड़ा रिजेक्शन मिलता है और दोबारा इसके नीचे आ जाता है तो और अच्छे से शॉर्ट कर सकते हो।
ठीक है। सो, कल मार्केट एक रेंज बाउंड सेशन ज़रूर दिखा सकती है, ट्राई करेगी। इसके नीचे गया, यहाँ पर एक छोटा सा फॉल्स ब्रेकडाउन किया, फिर ऊपर गया, इधर फॉल्स ब्रेकआउट दिया, फिर नीचे आया, तो मार्केट एक साइडवेज भी जा सकती है। तो make sure we have to check कि किस तरफ डायरेक्शन रहेगी, then we'll trade. Bank Nifty को चेक करते हैं। तो बैंक निफ्टी मैंने ओपन कर लिया है एंड ऑब्वियसली अगर आप यहाँ चेक करोगे कि एक फॉल आया, एक पुल बैक दिया, अगेन आज एक गैप डाउन हुआ, अगेन रिकवरी हुई, ये एक बहुत अच्छा सपोर्ट्स हुआ करता था जो कि रेजिस्टेंस बना after a good breakdown. After that इसके ऊपर जाने की क्लोजिंग करी, इस लेवल से बाउंस करा। ये लेवल ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है इस पूरी अपमूव का, I guess. Let me just show you, या ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है एंड यहाँ से एक बाउंस दिया है। So most probably I am expecting, एक सेकेंड, या सिक्सटी वन परसेंट है, I am expecting एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है। आज हमने अपने TELEGRAM चैनल पे भी ऑलमोस्ट अराउंड जब थर्टी एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे था तब हम लोगों ने थर्टी नाइन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन भी बाय करवाया था एट थ्री थर्टी के आसपास एंड वो ऑलमोस्ट फोर थर्टी फोर फिफ्टी तक भी ओके आया था एंड हम लोगों ने अच्छे प्रॉफिट्स बुक करे हैं। ये रैली हम लोगों ने कैप्चर करी थी क्योंकि ये निफ्टी ने तो पहले से ही पॉज ले लिया था सिक्सटी वन परसेंट पर, वो बाउंस कर रहा था। बैंक निफ्टी ने जैसे सिक्सटी वन परसेंट पर आया हमने तुरंत ट्रेड दे दिया था। सो I think ये भी पॉजिटिव है, इसके ऊपर जाता है तो बैंक निफ्टी का अच्छी मोमेंटम दिखा सकता है। स्टॉक्स की एक बार बात कर लेते हैं, ठीक है। uh, सबसे पहला है वेस्ट कोस्ट पेपर, या एक सेकेंड, ठीक है। सबसे पहला है West Coast Paper, I think उसका सिंबल मैं चेक कर लेता हूँ, just give me a second. या तो ये इसका सिंबल है and let me open a weekly time frame. So on a weekly time frame आप क्लियरली चेक कर सकते हैं, फ्रॉम ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड ये ऑलमोस्ट डबल हो चुका था, मोर देन डबल हो चुका है। And after that it take a fifty percent retracement, take a rejection inside candle और अब एक ब्रेकआउट दिया अपनी इस पर्टिकुलर हैमर से, ठीक है। एंड आप वॉल्यूम्स प्रोफाइल एनालिसिस चेक कर सकते हो कि इस लेवल पे हैवी वॉल्यूम्स थे जिसके ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दिया, which is a very good sign, ठीक है। अगर अभी तो ट्रेड कर रहा है फाइव थर्टी थ्री के आसपास, अगर ये फाइव फोर्टी फाइव के ऊपर निकल जाता है हम अभी भी बाय कर सकते हैं, बट अगर ये फाइव फोर्टी फाइव के ऊपर निकलता है तो there next target should be six hundred plus. So remember that कि फाइव फोर्टी फाइव एक क्रूशियल लेवल रहने वाला है जहां पर शायद रिजेक्शन ले सकता है, but after crossing, after closing above this level on a daily time frame there is a higher probability कि ये सिक्स हंड्रेड को क्रॉस कर सकता है। तो एज अ स्विंग ट्रेड इसको फोकस रख के जरूर चलेगा, बाय ऑन डिप्स अपॉर्चुनिटी ये पर्टिकुलर स्टॉक में बना सकते हैं। And next stock is Torrent Pharma. और टोरेंट फार्मा आप चेक कर सकते हो कि एक बहुत अच्छे जोन के अंदर ही है, एग्जैक्टली एक ब्रेकआउट देने वाला है, एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन इसमें मैंने ड्राइव करा है Let me just show you, ठीक है, ये एक कप है and this should be the handle, ठीक है। सो एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन है और ऑब्वियसली 1605 के ऊपर अगर ये निकलता है, जो कि दस रुपये ऊपर है, अगर ये दस रुपये और ऊपर जाता है और एक अच्छा वॉल्यूम्स हमें देखने को मिलते हैं और एक क्लोजिंग ऑन अ 15 या 1 आवर मिनट्स टाइम फ्रेम को देखने को मिलती है, then there is a higher probability कि ये 1700 तक विद इन अ डे और टू जा सकता है, एक बड़ी अप मूव ये दे सकता है। So make sure to watch this particular stock, ये एक अच्छे रिटर्न्स, अ, आने वाले एक या दो दिन के अंदर ईजिली दे सकता है। मैं इसका 2 आवर्स का टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ। So on a 2 hours time frame आप देख सकते हैं after a very good move एक रिजेक्शन लिया है, इस जगह इसने पॉज लिया, यहाँ रिजेक्शन फेस करा, now it's going up again. So remember that 1610 के ऊपर हमें एक बाइंग इस पे इनिशिएट कर सकते हैं अगर 15 मिनट्स की क्लोजिंग देखने को मिलती है। Our last stock is Shoppers Stop. On Shoppers Stop एक अच्छा मोमेंटम है, क्लियर मोमेंटम है, आप यहाँ चेक कर सकते हैं, ठीक है। एंड जब भी ना ये कुछ इस तरीके का पॉज लेता है, आप देख सकते हो जैसे यहाँ पर पॉज लिया, ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे इसने एक पॉज लिया, एक अच्छा ब्रेकआउट दिया, एंड यहाँ पे भी इसने एक अच्छा पॉज लिया है and now it's about to give a breakout. So अभी करंट प्राइस चल रहा है सेवन सेवेंटी थ्री रुपीज़, अगर ये सेवन सेवेंटी एट या सेवन एट्टी के ऊपर भी जाता है और क्लोजिंग देखने को मिलती है on a 15 twenty thirty minutes time frame, then we can definitely buy this particular stock. और इसके जो हम टारगेट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं that should be 740, 780। So that means 40 points ऊपर ये इजीली जा सकता है। सो मेक श्योर अगर आप बाय करते हो तो टारगेट्स दो तरीकों के रखना, कैश प्राइस पे बाय करोगे एक तो 25 रुपीज़ का टारगेट रखना है, कुछ क्वांटिटीज एग्जिट कर देना, एंड एक 40 पॉइंट्स का टारगेट रखना, वहाँ पे पूरी क्वांटिटीज एग्जिट कर देना। सो इस तरीके से बिहेव कर सकते हो। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई है। Make sure to like this and please do let us know in comment section कैसी लगी है, and do follow us on Telegram guys, because वहाँ पे I provide you every updates according to the market जो चल रहे होते हैं, कुछ हमें रिकमेंडेशंस या हमें कुछ दिख रहा होता है तो we'll suggest you that as well. So अभी तक अच्छा चल रहा है scenario and make sure to like this video. Have a good day, bye bye.